Hello students, welcome back to elitetutors। चलिए इस वीडियो में हम कंटिन्यू करने वाले हैं Practice Set 1.3 और क्वेश्चन नंबर फिफ्थ से लेकर क्वेश्चन नंबर नाइन तक के जितने भी क्वेश्चन है 1.3 में बचे हुए वो सारे इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या लिखा है गिवन में कि in trapezium P Q R S, तो ये एक ट्रेपेजियम है पी क्यू आर एस, इसके अंदर दिया है कि साइड पी क्यू जो है वो साइड एस आर को पैरेलल है, मतलब ऐसा भी समझिए कि ये जो है इसको पैरेलल है। और फिर दूसरा क्या लिखा है कि A R is equal to five A P, अगर A R five A P है, A S five A Q है, देन प्रूव दैट कि एस आर जो है वो फाइव पी क्यू है, आपको ये प्रूव करना है। अब देखिए ए आर अगर आप देखोगे तो ए आर ये है, और फिर ए पी की अगर बात करो तो ए पी ये है, ए सॉरी ए एस की अगर आप बात करोगे तो ए एस ये है, और ए क्यू की बात करोगे तो ए क्यू ये है, और जो पूछा है उसमें अगर एस आर की बात करते हैं तो वो ये है, और पी क्यू की बात करेंगे तो वो ये है। मतलब ये जितने भी सेगमेंट्स दिए हैं वो ये दो ट्रायंगल के दिए हैं, मतलब ये ट्रायंगल के, ट्रायंगल ए पी क्यू जिसको हम यहाँ पे सपोज लिखते हैं, और ये ट्रायंगल, ट्रायंगल ए एस आर। अब देखिए अगर आप ये दो ट्रायंगल को सिमिलर प्रूव कर देते हो तो आपका ये जो बात है ये पूरा हो जाएगा। दूसरी बात है कि दोनों ट्रायंगल का पोजीशन आपको इन्वर्टेड लग रहा है, एक उल्टा है एक सीधा है, तो करस्पॉन्डेंस कैसे होएगा, इसके साथ ये थोड़ी आएगा, है ना, जैसे ये टैपरिंग ऊपर है, इसका टैपरिंग नीचे है, तो इसके साथ ये है। तो इसको अगर रोटेट करेंगे इस तरीके से तो ए के साथ में ए है, पी के साथ में आर है और क्यू के साथ में एस है। तो देखिए पी के साथ आर है, यहाँ पे पी है और यहाँ पे आर है, आप याद रखना आर के साथ इस तरफ वाला है पी, ना कि आर के साथ क्यू है, और क्यू के साथ क्या है एस है, तो क्यू के साथ एस है, क्योंकि जब हम ट्रायंगल सिमिलर लिखेंगे और सिंबल लिखेंगे तो आपको करस्पॉन्डेंस बराबर लिखना है। दूसरी बात है स्टूडेंट्स कि ये क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो मेथड हैं। जैसे देखिए अगर हमको सॉल्व करना है ट्रायंगल को सिमिलर करना है तो हमारे पास तीन टेस्ट हैं, A A test, S A S test और एस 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 टेस्ट। इसमें से ये टेस्ट तो बिल्कुल नहीं आएगा, तीनों साइड के बारे में हमारे पास कोई नॉलेज नहीं है, इन्फॉर्मेशन नहीं, सॉरी, क्योंकि थर्ड वाला तो हमको प्रूव करना है। लेकिन ये दोनों टेस्ट से आप इसको प्रूव कर सकते हो। जैसे अगर हम ए ए टेस्ट से पहले, मैं आपको पहले ये वाले टेस्ट से बता रहा हूँ और इसी वीडियो में ये भी बता रहा हूँ, जो आपको ईजी लगेगा वो वीडियो से करिए। जैसे अगर हमको इस ट्रायंगल, इस टेस्ट से अगर ये दो ट्रायंगल सिमिलर प्रूव करना पड़े तो हम यहाँ से कैसा लिखेंगे देखिए। तो पहले तो आप लिखिए दो ट्रायंगल, जैसे ये ट्रायंगल लेना है और ये ट्रायंगल लेना आपको बताया था, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि in triangle A P Q, triangle का नाम लेने टाइम आप कुछ भी लिख सकते हो, A P Q and triangle A S R, A S R.
ये दो ट्रायंगल में आप दो एंगल किसी तरह बता दिए कि इक्वल है, उसके बाद आपका काम हो जाएगा। तो देखिए इन दो ट्रायंगल में ये एंगल ये एंगल को इक्वल रहेगा, क्योंकि दो लाइन जब क्रॉस है तो ये दोनों एंगल वर्टिकली अपोजिट एंगल होते हैं और वो हमेशा इक्वल होते हैं। तो हम बोल सकते हैं कि एंगल पी ए क्यू जो है वो एंगल एस ए आर के इक्वल में रहेगा, और जिसका रीज़न रहेगा वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो यहाँ पे लिखते हैं कि angle P A Q, angle P A Q जो इस ट्रायंगल में है वो कॉन्ग्रुएंट है angle S A R, S A R जो इस ट्रायंगल में है, और इसका रीज़न क्या है, वर्टिकली अपोजिट एंगल। यहाँ पे लिखते हैं वर्टिकली अपोजिट एंगल, जो आप फुल फॉर्म में लिख दीजिए, और इसको कर देते हैं कंडीशन नंबर वन। तो एक एंगल हमारे पास आ गया। अब सेकेंड एंगल आपको कैसे मिलेगा? अब यहाँ पे अगर आप देखते हो तो ये जो सॉरी ये जो है ये इसको पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है, तो ये दोनों एंगल, ये वाला और ये वाला एंगल भी इक्वल हो जाएगा, जिसको हम बोलेंगे अल्टरनेट एंगल। देखिए ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे, जिसको हम अल्टरनेट एंगल बोलेंगे। तो वो एक इन्फॉर्मेशन और दे सकते हैं यहाँ पे। तो हम लिखेंगे एंगल ए पी क्यू, हाँ angle A P Q, angle A P Q is congruent to angle, देखिए ये वाला एंगल ये वाले एंगल को इक्वल है, तो ए आर एस आएगा, एंगल ए आर एस, और इसका रीज़न आ जाएगा अल्टरनेट एंगल। तो यहाँ पे लिख देते हैं alternate angle test, alternate angle test, please आप पूरा लिखें, और ये हो जाएगा आपके लिए कंडीशन नंबर टू। तो अब यहाँ पे हम लिखते हैं from one and two, from condition one and two. तो वन एंड टू में क्या आपको मिल रहा है, आपने दो एंगल इस दो ट्रायंगल के इक्वल बता, दो एंगल बता दिया, तो एंगल एंगल टेस्ट से दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे, सिमिलर हो जाएंगे। तो हम बोल सकते हैं देयरफॉर ट्रायंगल, अब यहाँ पे आपको करस्पॉन्डेंस याद रखना है, जैसे अगर इस ट्रायंगल का नाम मैं ए पी क्यू लिख देता हूँ, A P Q, A P Q, तो मैंने पीछे आपको पोजीशन बताया था, तो इस ट्रायंगल का नाम क्या रहेगा, तो सिमिलर है, और ट्रायंगल, इस ट्रायंगल का नाम देखिए ए के साथ तो ए है, क्योंकि यही ए दोनों के अंदर है, तो ए के साथ ए है। दूसरा यहाँ से समझ में आ रहा था कि ये वाला एंगल ये वाले एंगल को इक्वल था, मतलब पी के साथ में है आर, तो यहाँ पे पी है तो यहाँ पे आ जाएगा आर, तो थर्ड जो बचेगा अपने आप रहेगा, क्यू के साथ में क्या रहेगा, एस रहेगा, तो यहाँ पे आ जाएगा एस, और इसका रीज़न रहेगा by angle angle test, angle angle test for similarity. ये आपको पूरा पूरा लिखना है स्टूडेंट, जो भी मैंने बोला है। तो अब देखिए अगर दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाते हैं तो आपको मालूम है कि उनके साइड्स जो होते हैं वो रेशियो में होते हैं, तो हम बोल सकते हैं कि देयरफॉर ए पी अपॉन, आपको यहाँ से पता चल जाएगा, यहाँ से ट्रायंगल को नहीं देखेंगे तो भी चलेगा अगर आपने करस्पॉन्डेंस लिखा है। तो A P upon A R जो है, A P upon A R ये इक्वल हो जाएगा, फर्स्ट टू फर्स्ट टू लिया है, सेकेंड टू सेकेंड टू लेंगे, P Q upon R S, P Q upon R S which is equal to A Q upon A S. तो यहाँ पे लिख सकते हो आप A Q upon A S. अब इसके बाद आपको ये चाहिए, आपको ये प्रूव करना है, तो एस आर और पी क्यू कहाँ पे है। एस आर मतलब ये आर एस और पी क्यू यहाँ पे है, जो इसके भी इक्वल में है और वो इसके भी इक्वल में है। तो कोई एक ले लीजिए, चाहे ये पेयर ले लीजिए चाहे ये दोनों ले लीजिए। तो हम दोनों, हम ये दोनों को लेते हैं और यहाँ पे लिखते हैं कि therefore P Q upon R S, P Q P Q लिखेंगे, आर एस जो यहाँ पे लिखा उसको एस आर लिख देते हैं। तो लिखते हैं P Q upon S R is equal to A P और ए आर, ए पी और ए आर यहाँ पे बराबर नाम है तो कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं, तो यहाँ पे लिख देते हैं A P upon A R. फिर देखिए आपको ये प्रूव करना है, कैसा प्रूव होएगा, तो which is equal to A P को ए पी लिख देते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन जहाँ पे ए आर है वहाँ पे आप देखिए फाइव ए पी लिख सकते हो, क्योंकि ए आर का वैल्यू क्या दिया फाइव ए पी, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो फाइव ए पी और यहाँ पे रीज़न लिख सकते हो कि since A R is given five A P, ये दिया हुआ है। तो इससे क्या फ़र्क पड़ रहा है, लेफ्ट साइड में P Q upon S R वैसे ही है एस आर। अब देखिए यहाँ पे ए पी और ए पी कैंसिल हो रहा है, तो ऊपर वन बच रहा है नीचे फाइव बच रहा है। तो यहाँ पे फाइनली हम बोल सकते हैं कि P Q upon S R is equal to one upon five. और अब अगर आप क्रॉस करते हो तो एस आर वन ज़ा एस आर हो जाएगा which is equal to five into P Q five P Q हो जाएगा। और यही चीज़ आपको जो प्रूव करने का था वो मिल गया आपको यहाँ पे। तो ये फर्स्ट मेथड हो गया। सेकंड मेथड में इसी को हम क्या करेंगे, ये वाले टेस्ट से करेंगे, एस ए एस टेस्ट से। तो चलिए सेकंड मेथड में हम क्या करते हैं, पहले ये लिखते हैं जो दिया हुआ है, लिखते हैं कि A R which is equal to five A P, और फिर उसके बाद क्या करते हैं, ए पी को यहाँ पे लेके आते हैं, तो ये हो जाएगा therefore A R upon A P which is equal to five, और यहाँ पे नीचे कुछ नहीं तो फाइव अपॉन वन, इसको कर देते हैं कंडीशन नंबर वन। उसी तरह अब ये लिखते हैं कि A S which is equal to five A Q, तो A S which is equal to five A Q, और इसको भी यहाँ पे लाते हैं तो ये हो जाएगा therefore A S upon A Q which is equal to five upon one, इसको कंडीशन नंबर टू कर देते हैं। तो देखिए ए आर और ए एस जो है, ए आर और ए एस ये बड़ा ट्रायंगल में है, और ए पी और ए क्यू जो है, ए पी और ए क्यू जो है वो छोटे ट्रायंगल में। तो अभी तक हमने क्या बताया कि A R upon A P, A R upon A P और A S upon S A Q equal है, दोनों का देखिए value five upon one, five upon one आ रहा है। तो यहाँ पे फ्रॉम वन एंड टू इतना लिख देते हैं कि from one and two फ्रॉम वन एंड टू ये दोनों इक्वल हो जा रहा है। A R upon A P का वैल्यू इक्वल हो जाता है A S upon A Q का वैल्यू। इसको कर देते हैं कंडीशन नंबर थ्री। और फिर टेस्ट अगर आप सोचते हो तो एस ए एस टेस्ट में हमने क्या देखा था कि दो साइड का रेशियो और उनके बीच का एंगल इक्वल अगर होता है तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर होते हैं। तो दो साइड यहाँ पे मिल रहा है, देखिए ये अपॉन ये और ये अपॉन ये है, मतलब ये दोनों साइड और ये दोनों साइड आ रहा है, तो ये बीच का एंगल आपको पता है वैसे भी इक्वल है, वर्टिकल अपोजिट एंगल। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि angle P A Q, angle P A Q is congruent to angle S A R, S A R, और इसका रीज़न है वर्टिकली अपोजिट एंगल, और इसको आप लिखोगे कंडीशन नंबर फोर। तो देखिए थर्ड कंडीशन मैंने बोला कि दोनों साइड का रेशियो इक्वल है और फोर्थ कंडीशन मैंने बोला कि दोनों के बीच का एंगल इक्वल है। तो अब ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे बाय एस ए एस टेस्ट। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि एक मिनट, फ्रॉम थ्री एंड फोर, यहाँ पे लिखते हैं कि from third and fourth equation दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जा रहा है, मतलब ट्रायंगल ए पी क्यू, पहले देखिए बड़ा वाला ट्रायंगल है क्योंकि हमने ये लिया था, तो triangle A S R, triangle A S R ये याद रखना पड़ेगा, आपने ऊपर ए आर रखा है नीचे ए पी रखा है, तो पहले ट्रायंगल बड़ा वाला लोगे, अगर आप उल्टा करते थे तो वैसा करना पड़ता था। तो triangle A S R is similar to triangle, अब यहाँ पे भी ना आ, आपको करस्पॉन्डेंस याद रखना है, तो ए तो दोनों में सेम ही है, तो ए तो सेम रहेगा, सेकेंड एस है ये वाला जो इसके इक्वल में रहता है, तो यहाँ पे क्यू आ जाएगा, और थर्ड यहाँ पे आर है जो इसके इक्वल में रहेगा, तो यहाँ पे पी आ जाएगा। तो ए एस आर जो है वो ए, ए क्यू पी के इक्वल में रहेगा। तो फिर हम यहाँ पे रेशियोज लिख सकते हैं और बोल सकते हैं कि therefore A S upon A Q ये इक्वल हो जाएगा S R upon Q P या P Q which is equal to A R A R upon A P. और फिर यहाँ पे अगर यहाँ पे देखते हो तो A R upon A P five upon one है, तो A R upon A P five upon one है, A S upon A Q, A S upon A Q five, five upon one है। तो कोई एक वैल्यू आप सब्सटीट्यूट करिए और एस आर और पी क्यू को रखिए क्योंकि ये आपको प्रूव करना है। तो हम लिख सकते हैं कि देयरफॉर, एक minute, S R upon P Q, S R upon P Q is equal to five upon one, और यहाँ पे लिख दिए फ्रॉम वन लिख दीजिए तो भी चलेगा, या वन एंड टू लिख दीजिए क्योंकि वहाँ पे हमने बताया कि फाइव अपॉन वन हो रहा है। अब इसको क्रॉस करेंगे अगर हम तो एस आर वन जाए एस आर हो जाएगा which is equal to five into P Q, five P Q हो जाएगा, तो फाइव पी क्यू। तो ये दो मेथड है, इसमें से आपको जो ईजी लगता है आप वो कर सकते हो। चलिए अब ये फिफ्थ क्वेश्चन फिनिश होता है, सिक्स क्वेश्चन देखते हैं।
तो चलिए सिक्स क्वेश्चन में क्या लिखा है कि in trapezium A B C D side A B is parallel to D C. Same type का क्वेश्चन किया था। तो ए बी जो है वो डी सी को पैरेलल है और फिर क्या लिखा diagonals A C and B D intersect in point O. तो ये जो दो डायगोनल है, एक ए सी और एक बी डी, दोनों क्या कर रहे हैं, ओ पे इंटरसेक्ट कर रहे हैं। फिर ए बी का वैल्यू ट्वेंटी है, ये वाला वैल्यू ट्वेंटी दिया है यहाँ पे। फिर डी सी सिक्स है, ये जो वैल्यू है वो सिक्स दिया है। और ओ बी फिफ्टीन है, ये जो वैल्यू है वो फिफ्टीन दिया है। और ओ डी फाइंड आउट करना है, ओ डी हमको फाइंड आउट करना है। तो देखा जाए तो वापस से यही दो ट्रायंगल के बारे में वो लोग बात कर रहे हैं, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल। तो वही जो हमने पीछे देखा था सेम सिस्टम है, ये दो ट्रायंगल को आपको सिमिलर प्रूव करना है। और सिंस यहाँ पे एक साइड पूछे ही है तो अपने को एक ही टेस्ट से प्रूव करना पड़ेगा, एंगल एंगल टेस्ट से। जैसे प्रीवियस में क्या था सेम रहेगा। और नेमिंग जो है वो आपको अब समझ में आ गया होगा, मतलब करस्पॉन्डेंस के बगैर। तो चलिए शुरू करते हैं। आ, सबसे पहले आ, हम लिखते हैं कि ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल में, मतलब ट्रायंगल ओ सी डी, आप नाम कुछ भी लिख सकते हो, शुरुआत में मैंने आपको बताया था। तो लिखते हैं in triangle O C D, O C D and triangle दूसरा वाला ट्रायंगल ये वाला ओ बी ए या ओ ए बी बोल दीजिए, ओ ए बी। हमने यहाँ पे करस्पॉन्डेंस ध्यान नहीं दिया अभी, करस्पॉन्डेंस आपको बाद में सिंबल में ज़रूर ध्यान देना है। अब यहाँ पे पहले तो ये दोनों एंगल इक्वल रहेंगे क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल है, तो ये दोनों एंगल इक्वल रहेंगे, जिसको हम बोल सकते हैं angle C O D is congruent to angle A O B या बी ओ ए, कुछ भी बोलिए, एंगल से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो हम लिख सकते हैं कि angle C O D, angle C O D is congruent to angle, चलिए लिखते हैं B O A, B O A, इसका रीज़न रहेगा वर्टिकली अपोजिट एंगल, और इसको कर देते हैं कंडीशन नंबर वन। उसी तरह अब क्या होएगा कि सेकंड जो है उसमें हम बोलेंगे कि ये और ये पैरेलल है और ये ट्रांसवर्सल है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि आ, एक मिनट, तो हम इसका रीज़न बताते हैं कि A B is parallel to C D and A C is transversal. तो ऐसा लिखते हैं कि A B is parallel to C D या डी सी, जैसा यहाँ पे दिया है डी सी, एंड ये जो है ये ट्रांसवर्सल है जिसका नाम ए सी है, तो and A C is transversal. तो उसके बाद फिर क्या हो जाएगा, ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे। तो देखिए पहले तो हमने ये दोनों एंगल इक्वल बताया क्योंकि ये था वर्टिकल अपोजिट एंगल, और अब हम बता रहे हैं ये दोनों एंगल जो अल्टरनेट एंगल हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखते हैं कि angle C sorry O C D, angle O C D is congruent to angle O A B, angle O A B, और इसका रीज़न रहेगा अल्टरनेट एंगल, अल्टरनेट एंगल, और इसको कर देते हैं कंडीशन नंबर टू। पीछे भी आप ये लिखोगे तो अच्छा रहेगा, जो हमने पीछे के सम्स में किया था, ये हमने ट्रांसवर्सल वाला सिस्टम ने लिखा था। तो अब देखिए फ्रॉम वन एंड टू आपको क्या लग रहा है कि जब दो एंगल आपने बता दिया है दोनों के अंदर तो दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं फ्रॉम वन एंड टू, तो लिखते हैं from one and two triangle. अब इसका नाम अगर हम लिखते हैं C O D, C O D, तो वो सिमिलर हो जाएगा। इसके लिए आपको करस्पॉन्डेंस याद रखना है। ओ तो दोनों में सेम है, तो ये ओ मिडल में है तो यहाँ पे भी ओ मिडल में रहेगा, ये याद रखिए। सी यहाँ पे है जो इसके इक्वल में था, तो ए यहाँ पे आ जाएगा, सी की जगह पे ए, और फिर बचता है यहाँ पे डी और यहाँ पे बचेगा बी, तो यहाँ पे आ जाएगा बी। तो सी ओ डी सिमिलर हो जाएगा ए ओ बी को, और जब ये दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो आपको मालूम है रेशियो मिल जाते हैं। तो देखिए जिसमें से C O upon A O, C O upon A O ये इक्वल हो जाएगा O D upon O B, O D upon O B which is equal to C D upon A B, C D upon A B. अब जिसमें से हमको सबकी ज़रूरत नहीं है, देखिए सी ओ ए ओ यहाँ पे नहीं चाहिए, ओ डी ओ बी चाहिए, देखिए ओ डी और ओ बी चाहिए, और सी डी ए बी, तो सी डी और ए बी ये चाहिए। तो हम ये दो रेशियो को लिखेंगे। अब लिखेंगे therefore O D upon O B is equal to C D को यहाँ पे डी सी लिखा है तो डी सी लिख दीजिए, डी सी अपॉन ए बी, और फिर इसका वैल्यू लिखते हैं। ओ डी के प्लेस पे ओ डी आएगा क्योंकि हमारे पास नहीं है तो ओ डी सेम रहेगा, फिर अपॉन ओ बी अगर आप देखो तो फिफ्टीन है, यहाँ पे फिफ्टीन आ जाएगा, which is equal to D C six है, यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, अपॉन ए बी ट्वेंटी है तो यहाँ पे आ जाएगा ट्वेंटी, और फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो ओ डी को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी से, तो O D multiply by twenty which is equal to fifteen multiply by six, तो fifteen multiply by six, therefore O D ये हो जाएगा fifteen multiply by six divide by twenty. अगर इसको फाइव के टेबल में कैंसिल करेंगे तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फिर इसको टू से करेंगे तो टू टू ज़ा फोर और टू थ्री ज़ा सिक्स, तो देखा जाए तो यहाँ पे थ्री थ्री ज़ा नाइन बचता है ऊपर और नीचे टू, तो टू से डिवाइड करने का मतलब हाफ हो जाएगा नाइन का, तो फोर पॉइंट फाइव होएगा। तो देयरफॉर ओ डी जो है आपको मिल जाता है फोर पॉइंट फाइव। तो ओ डी हमसे पूछा था और आपको ओ डी मिल गया यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव ओ डी। तो चलिए सिक्स वाला क्वेश्चन फिनिश होता है, इसके बाद का क्वेश्चन देखते हैं।
तो चलिए सेवेंथ वाला सम्स देखते हैं और इसमें क्या लिखा कि quadrilateral A B C D is a parallelogram. तो क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी जो है ये पैरेललोग्राम है, जिसका मतलब है कि ये इसको पैरेलल है और ये इसको पैरेलल है, ये आप याद रखिए। फिर आगे क्या लिखा कि point E, point E is on the side B C, ये बी सी के ऊपर ही है ये पॉइंट। और फिर बोला कि line D E intersects ray A B, line D E intersect line A B in point T, मतलब जब डी ई को आप आगे लेके जाओगे और ए बी को भी अगर आप आगे लेके जाओगे तो दोनों पॉइंट टी पे क्या कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं। फिर हमसे बोला कि प्रूव करो कि D E multiply by B E which is equal to C E multiply by T E. तो डी ई किधर है स्टूडेंट्स, डी ई यहाँ पे है, बी ई कहाँ पे है, बी ई यहाँ पे है, सी ई कहाँ पे है, सी ई ये है, और टी ई कहाँ पे है, टी ई यहाँ पे है। तो इतना अगर आप देखते हो तो ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, मतलब ये दो ट्रायंगल आपको क्या करना है, सिमिलर प्रूव करना है। एक बार सिमिलर प्रूव कर लिए आपको ये मिल जाएगा, जिसमें से देखिए ये दोनों एंगल तो आपको समझ में आ गया होगा कि वर्टिकली अपोजिट एंगल है। बाकी दूसरा कौन सा एंगल आपको मिलेगा, और ये एंगल एंगल टेस्ट से प्रूव होगा क्योंकि हमारे पास साइड का कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो मैं बताऊंगा, जैसे अब थोड़ा सा करस्पॉन्डेंस के बारे में समझते हैं। जैसे ये इस तरफ अगर आ रहा है तो ये ये पोजीशन पे है, और ये इस तरफ आ रहा है तो ये ये पोजीशन पे है। दोनों का पोजीशन अगर ऐसा कर देंगे तो देखिए दोनों दिखने में सेम है। अब नाम में जो गड़बड़ होता है वो तो हम यहाँ पे जब सम सॉल्व करेंगे तभी करेंगे, क्योंकि यहाँ पे समझेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर टेस्ट के बारे में बात करेंगे तो सिर्फ ये ही टेस्ट पॉसिबल है, ये भी नहीं और ये भी पॉसिबल नहीं, क्योंकि एक एंगल हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, दूसरा एंगल हम फाइंड आउट कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले ट्रायंगल लेते हैं ये वाला और ये वाला। तो हम यहाँ पे लिखते हैं कि इन ट्रायंगल डी ई सी, आप ट्रायंगल का नाम कुछ भी लिख सकते हो क्योंकि करस्पॉन्डेंस के टाइम सही लिखना है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं कि in triangle D E C, D E C, D E C and दूसरा ट्रायंगल हम ये ले लेंगे, ट्रायंगल टी बी ई लिखिए या टी ई बी लिख दीजिए, ट्रायंगल टी ई बी। अब देखिए अब कौन से दो एंगल इक्वल है वो बताना है, तो एक मिनट। तो देखिए पहले अगर देखेंगे तो ये लाइन और ये लाइन इंटरसेक्ट करें पॉइंट ई पे, तो ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएगा, जिसको हम बोलेंगे वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो हम यहाँ पे लिखते हैं कि एंगल डी ई सी, इसके अंदर angle D E C is congruent to angle, इसके अंदर हम बोल सकते हैं बी ई टी या टी ई बी। तो टी ई बी और इसका रीज़न आ जाएगा वर्टिकली अपोजिट एंगल, और इसको हम कर देते हैं कंडीशन नंबर वन। फिर एक एंगल आपको मिल गया, एक एंगल और ढूंढ लीजिए, आपका ट्रायंगल सिमिलर हो जाएगा। तो देखिए अगर ये पैरेललोग्राम है और ये इसको अगर पैरेलल है तो यही लाइन स्ट्रेट क्या है, मतलब ये जो लाइन है फिर वो ये लाइन को पैरेलल है। अगर ए बी डी सी को पैरेलल है तो ए टी जो है ये पूरा लाइन, ये पूरे लाइन को पैरेलल रहेगा डी सी को, और ये जो है उनके बीच में से अगर ट्रांसवर्सल समझा जाए तो यहाँ वाला एंगल और यहाँ वाला एंगल इक्वल हो जाएगा, जिसको हम अल्टरनेट एंगल बोलते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे कि A T is parallel to D C, यहाँ पे लिखेंगे कि A T is parallel to D C and B C is transversal, and B C is transversal. Therefore हम बोल सकते हैं कि ये एंगल ये एंगल को इक्वल रहेगा। तो यहाँ पे लिखते हैं देयरफॉर एंगल टी बी ई, देखिए पहले हमने डी ई सी ट्रायंगल लिया है तो ये इसका पहले बताना पड़ेगा, तो ये ब-, ये बताना पड़ेगा। तो angle D C E, angle D C E is congruent to angle, अब इसमें आते हैं T E B, angle T E B, और इसका रीज़न रहेगा अल्टरनेट एंगल, अल्टरनेट एंगल, और इसको कर देते हैं कंडीशन नंबर टू। तो फिर से हमने दो एंगल बता दिया, तो फ्रॉम वन एंड टू हम बोल सकते हैं कि देयरफॉर फ्रॉम वन एंड टू, अब ट्रायंगल अगर इसका पहले, अ, नाम लिखेंगे डी ई सी, तो हम बोलेंगे triangle D E C is similar to triangle, तो अब यहाँ पे करस्पॉन्डेंस ज़रूरी है, तो ई जो था ई के इक्वल में था, तो मिडल में ई है, तो यहाँ पे मिडल में ई रहेगा। दूसरा है सी जो है वो बी के इक्वल में है, तो यहाँ पे सी थर्ड में है, तो सी अगर यहाँ पे थर्ड में है तो बी यहाँ पे थर्ड में रहेगा, तो इसका नाम क्या आ जाएगा, बी ई आ गया है, टी बच रहा है तो टी ई भी आएगा, तो यहाँ पे इस तरह का नेमिंग आएगा। तो डी ई सी जो है वो टी ई बी को, अ, सिमिलर हो जाएगा, जिसका रीज़न क्या रहेगा, angle angle test for similarity, और फिर हमको रेशियो मिल जाता है। तो देखिए हमको तो मिलेंगे छः रेशियोज, लेकिन हम सिक्स नहीं लिखेंगे क्योंकि हमको सब नहीं चाहिए। जैसे देखिए D E upon T E जो है, D E upon T E ये इक्वल हो जाएगा ई सी अपॉन ई बी, लेकिन ई सी के पे सी ई लिखिए क्योंकि यहाँ पे देखें तो हर जगह पे ई जो है लास्ट में है, तो सी ई अपॉन बी ई लिख देंगे, सी ई अपॉन बी ई। और तीसरा रेशियो मिलता था D C upon T B, जो यहाँ पे कहीं नहीं है तो उसको नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा। तो बस देखिए अब आप क्रॉस करिए, डी ई को बी ई से मल्टीप्लाई करिए तो देयरफॉर हो जाएगा D E multiply by B E, D E multiply by B E which is equal to C E multiply by T E, C E multiply by T E. और फिर जो हमसे पूछा है देखिए वही वो चीज़ मिल गया, तो यहाँ पे प्रूव हो जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन फिनिश होता है, एट्थ वाला करते हैं। तो चलिए एट्थ वाला क्वेश्चन देखते हैं। सिंपल क्वेश्चन है। uh, क्या लिखा है कि in figure segment A C and segment B D intersect each other at point P. तो सेगमेंट ए सी और segment B D intersect each other at point P, P पे वो लोग इंटरसेक्ट कर रहे हैं। फिर उसके बाद क्या लिखा है कि A P upon C P, A P upon C P अगर इक्वल है B P upon D P, तो B P upon D P.
तो आपको प्रूव करना है कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं। तो देखिए अगर ये दिया है, मतलब दो साइड का रेशियो आप दिया है, तो दोनों साइड और दोनों साइड के बीच में जो एंगल है आपको मालूम है कि वर्टिकल अपोजिट एंगल है, तो इसका मतलब है कि साइड एंगल साइड टेस्ट से दोनों ट्रायंगल हम सिमिलर प्रूव कर सकते हैं। तो चलिए अगर टेस्ट के बारे में बात करेंगे तो ये साइड एंगल साइड टेस्ट से प्रूव होएगा। तो ये दो ट्रायंगल लेंगे हम, या ये दो ही ट्रायंगल है ही है यहाँ पे, और तो कोई ट्रायंगल है ही भी नहीं कि आप लोगे। और यहाँ पे दूसरी बात है कि करस्पॉन्डेंस को लेंगे। चलिए अगर फिगर को रोटेट करके हम देखेंगे तो ये फिगर इस तरीके से है, ये फिगर इस तरीके से, इसको अगर ऐसा रोटेट करेंगे, इसको ऐसा रोटेट करेंगे तो एक जैसे दिखेंगे। और नेमिंग में जो चेंजेस आएगा उसकी आपको फिक्र यहाँ पे क्यों नहीं करना, because यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है और ये करस्पॉन्डेंस के साथ ही में रहता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं। टेस्ट की बात करेंगे तो आपको मालूम है कि फिर ये वाला टेस्ट आएगा, एस ए एस टेस्ट, क्योंकि दो साइड का रेशियो दिया है इक्वल और उसके बीच का जो एंगल है वो यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट एंगल से सेम भी हो रहा है। तो हम शुरू करते हैं। पहले ये ट्रायंगल लेते हैं और लिखते हैं कि in triangle A P B, A P B and triangle दूसरा ले लेते हैं, ए पी बी लिया है, सी पी डी ले लीजिए, कुछ भी लिख सकते हैं, सी पी डी। और अब यहाँ पे एंगल के बारे में, साइड के बारे में पहले बताते हैं कि A P upon C P is equal to B P upon D P, B P upon D P. ये क्यों इक्वल है, क्योंकि ये दिया हुआ है, तो गिवन इसको कर देते हैं कंडीशन नंबर वन, या गिवन कर देते हैं, कोई बात नहीं। और फिर दूसरा लिखते हैं एंगल। देखिए सिंस ये दोनों इंटरसेक्ट कर रहे हैं तो ये दोनों एंगल तो इक्वल होंगे, तो हम बोल सकते हैं कि ये एंगल और ये एंगल इक्वल रहेगा। तो इसके लिए हम लिखेंगे एंगल, अभी ए पी बी लिया है पहले ये ट्रायंगल, तो हम बोलेंगे angle A P B, angle A P B is congruent to angle, इसके अंदर हम बोल सकते हैं C P D, angle C P D, और इसका रीज़न रहेगा वर्टिकली अपोजिट एंगल। और कुछ वन एंड टू करना नहीं है, बस यहाँ से हम बोल सकते हैं डायरेक्टली कि देयरफॉर ट्रायंगल, अब नाम आप चाहे तो यहाँ से ले लीजिए कि triangle A B P is similar to triangle C D P, C D P, और उसका टेस्ट आ जाएगा angle angle test for similarity. बस इतना ही करना था स्टूडेंट्स, हमारा जो प्रूफ था इतना ही करना था। तो चलिए एट्थ क्वेश्चन के बाद लास्ट वाला नाइन्थ क्वेश्चन करते हैं। तो चलिए लास्ट क्वेश्चन करते हैं नाइन्थ वाला। इसमें क्या लिखा गया, in the figure in triangle A B C, मतलब ये ट्रायंगल में point D, point D is on side B, point D on side B C is such that, तो पॉइंट डी जो है ऑन साइड बी सी वो इस तरीके से प्लेस हुआ है कि angle B A C, angle B A C ये वाला एंगल इक्वल है, ये वाला एंगल इक्वल है एंगल ए डी सी को, एंगल ए डी सी को, मतलब ये दोनों एंगल इक्वल है। तो एक एंगल इक्वल दिया है दोनों के अंदर, ये आपको ध्यान रखना है।
फिर हमसे बोला कि प्रूव करो कि C A square is equal to C B into C D. तो अब देखिए यहाँ पे वैसे अगर देखा जाए तो तीन ट्रायंगल स्टूडेंट्स, एक तो ये बड़ा ट्रायंगल जिसका नाम है ए बी सी, दूसरा ये ट्रायंगल ए डी सी और तीसरा ये ट्रायंगल ए डी बी। अब दो ट्रायंगल को आपको सिमिलर यहाँ पे प्रूव करना है अगर आपको ये चाहिए तो, लेकिन वो दो ट्रायंगल कौन से रहेंगे वो हमको समझना है, तो वो चीज़ यहाँ पे डिसाइड हो सकता है। जैसे देखिए C A square which is equal to C B into C D है, तो सी ए स्क्वायर मतलब दो बार सी ए है और फिर सी बी और सी डी है, तो एक सी ए और एक सी बी अगर चेक करेंगे तो एक सी ए ये है और एक सी बी अगर चेक करेंगे तो ये है, मतलब ये एक ट्रायंगल के बारे में बात होगा, मतलब ट्रायंगल ए बी सी, तो एक ट्रायंगल हो जाएगा ए बी सी, ये आपको याद रखना है। फिर दूसरा अगर देखेंगे सी ए तो ये है दूसरा सी ए और दूसरा सी डी। पहले हमने सी ए और सी बी लेके ये ट्रायंगल समझा, मतलब हमको लेना है बड़ा वाला ट्रायंगल, और दूसरा सी ए और सी डी लेना है, तो सी ए तो हो गया, अब सी डी देखेंगे तो ये है, मतलब जो दूसरा ट्रायंगल चाहिए वो ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल। तो ये दो ट्रायंगल आपको क्या करना है, सिमिलर प्रूव करना है। अब अगर पोजीशन समझेंगे तो अगर ऐसा टर्न करते हैं आप तो आपको एक बार लगता है कि हाँ ये पोजीशन सेम है, लेकिन अगर आप देखोगे तो ये जो लार्जर पार्ट राइट साइड में, इसका लार्जर पार्ट लेफ्ट साइड में, इसका स्मॉलर पार्ट लेफ्ट में, इसका स्मॉलर राइट में। तो आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे आपको इन फिगर को इसको आपको फ्लिप करना पड़ेगा इस तरफ। देखिए इसको अगर हम इस तरफ लेके आएंगे धीरे धीरे तब जाके ऐसा बनेगा, फिर इसको अगर हम आगे लेके चलेंगे तब जाके दोनों का फिगर का पोजीशन सेम होगा। खैर पोजीशन को छोड़िए, अब हमको करस्पॉन्डेंस किस तरह लिखा जाता है वो हमको समझ में आ गया है। चलिए दो ट्रायंगल को, मतलब ये बड़े ट्रायंगल को छोटे ट्रायंगल को सिमिलर प्रूव करेंगे और वो प्रूव करेंगे हम एंगल एंगल टेस्ट से, क्योंकि अगर एक एंगल हमको दिया है और साइड के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है तो वो एंगल एंगल टेस्ट से ही प्रूव होगा। तो चलिए कैसे होगा देखते हैं। सबसे पहले देखिए, हाँ ऐसा देखिए ये हमारा पूरा फिगर है जिसमें से हम क्या करते हैं, ये जो ट्रायंगल था उसको आगे कर लेते हैं। तो हमको ये दो ट्रायंगल लेने का था, जिसमें से बड़े वाले ट्रायंगल का नाम है ए बी सी और ये वाले ट्रायंगल का नाम है ए डी सी। जिसमें से अगर आप देखोगे तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल दिया है, यहाँ पे दिया है B A C A D C, B A C और ए डी सी। दूसरा अगर आप देखोगे तो सी जो एंगल है स्टूडेंट्स, ये दोनों के अंदर वही है। इस बड़े ट्रायंगल में जितना सी है उतना ये छोटे ट्रायंगल में भी सी है, तो सी कॉमन आ रहा है। तो बस आपको दो एंगल मिल गया तो एंगल एंगल टेस्ट से देखिए ये ये और ये ये दो एंगल मिल गया तो एंगल एंगल टेस्ट से आप ये दोनों को सिमिलर कर सकते हो। और उसके बाद ये किस तरह प्रूव करना मैं आपको बताता हूँ। तो चलिए हम लिखेंगे in triangle A B C and triangle A D C. तो हम लिखते हैं यहाँ पे कि in triangle A B C, A B C and triangle A D C, A D C, ये वाला एंगल ये वाले एंगल को इक्वल है, यहाँ पे दिया हुआ है, तो हम लिखेंगे एंगल बी ए सी, यहाँ पे angle B A C is equal to या congruent to angle A D C, A D C, angle A D C ये गिवन है।
दूसरा हम बोल सकते हैं कि angle A C B, angle A C B is congruent to angle A C D. A C B बड़े वाले ट्रायंगल में और ए सी डी छोटे वाले ट्रायंगल में, तो ए सी डी, ए सी डी और इसका रीज़न रहेगा कॉमन एंगल, कॉमन एंगल। तो देखिए दो एंगल आपको मिल गया। तो अगर दो ट्रायंगल के अंदर आपने दो एंगल इक्वल बता दिया तो एंगल एंगल टेस्ट से दोनों ट्रायंगल सिमिलर हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम लिखते हैं देयरफॉर ट्रायंगल, हाँ अब यहाँ पे आपको करस्पॉन्डेंस याद रखना है। सपोज मैंने इसका नाम ए बी सी लिख दिया तो लिखेंगे triangle A B C is similar to triangle. अब देखिए ए लिखा है पहले और ए आपको मालूम है इसको इक्वल था, बी ए सी अगर ए डी सी को इक्वल था तो ये एंगल ये एंगल को इक्वल था, तो यहाँ पे डी पहले आ जाएगा। फिर बी जो है वो ये है जो किसी को इक्वल यहाँ पे सिंबल में नहीं दिया था, लेकिन सी जो है वो सी को इक्वल था, दोनों में कॉमन था, तो सी थर्ड प्लेस पे आ रहा है। तो बीच में क्या बचेगा, डी सी आ चुका है, डी और सी आ गया तो ए बच रहा है, तो यहाँ पे आ जाएगा ए। तो अगर फर्स्ट वाले का नाम ए बी सी है तो सेकंड वाले का नाम आपको मिलेगा D A C, A B C और डी ए सी। देखिए ये एंगल से गए ब्लैंक के पास फिर डबल के पास, तो ये एंगल से गए ब्लैंक के पास और डबल के पास, तो ए बी सी और डी ए सी। तो जब ये प्रूव हो जाता है तब आप वो लिख सकते हो, रेशियो लिख सकते हो, तो जिसमें से छः रेशियो है वो पूरा लिखेंगे। यहाँ पे अगर ए देखोगे तो राइट साइड में है तो हम ए बी नहीं लिखेंगे, बी ए लिखेंगे और लिखेंगे B A upon D A which is equal to B C, C B लिखा है तो C B upon C A, C A ही लिखा है तो सी ए लिख देते हैं, विच इज़ इक्वल टू, देखिए फर्स्ट टू फर्स्ट टू के इक्वल में है, सेकेंड टू सेकेंड टू के इक्वल में है और फर्स्ट और लास्ट फर्स्ट और लास्ट के इक्वल में है। तो ए सी सी ए लिखा है तो ए सी की जगह पे हम सी ए और सी डी लिख देंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे C A upon C D. उसके बाद अगर आप देखते हो तो बी ए और डी ए जो है वो यहाँ पे कहीं नहीं दिख रहा है, ना बी ए ना डी ए, लेकिन C B C A, C B C A, C A C D, C A C D यहाँ पे दिख रहा है। तो आपको ये दो रेशो याद रखना है और इसका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। तो देखिए अगर क्रॉस करेंगे या इसको पहले लिखेंगे इतना, ये रेशियो को लिखते हैं यहाँ पे लिख देते हैं therefore C B upon C A, C B upon C A is equal to C A upon C D, C A upon C D, और फिर क्रॉस करेंगे तो सी ए को सी ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो सी ए का स्क्वायर हो जाएगा, और फिर यहाँ पे अगर क्रॉस करेंगे तो C B into C D आ जाएगा, तो C B into C D आ जाएगा, और फिर यही चीज़ आपको यहाँ पे प्रूव करने का था। तो चलिए फिर नाइन्थ क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन भी फिनिश होता है। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.